नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel Examlearner में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे Roaro यानी कि समीक्षा अधिकारी एवं सहायक समीक्षा अधिकारी के लिए सामान्य हिंदी पेपर-2 का नौवां माडल पेपर। इसके पहले हम 8 माडल पेपर हल करा चुके हैं। तो जो लोग पिछला माडल पेपर हल करना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया है, वहाँ से आप सभी माडल पेपर हल कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए और इसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, आप वहाँ से ज्वाइन करके पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आप देख सकते हैं सामान्य हिंदी का प्रैक्टिस सेट जो है नौवां है, यह द्वितीय प्रश्न पत्र जिसमें आपसे कुल 60 प्रश्न हिंदी से पूछे जाते हैं। तो पहला प्रश्न है आपका, अथ का विलोम शब्द आपको बताना है क्या हो जाएगा। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, अथ का विलोम होता है इति, और पूर्ण का जो है विलोम हो जाएगा आपका अपूर्ण। पूर्ण का विलोम क्या हो जाएगा तो अपूर्ण होगा यहाँ, और समाप्त यानी कि प्रारंभ, समाप्त का विलोम हो जाएगा प्रारंभ। अगला प्रश्न आपका, अनिवार्य का विलोम शब्द क्या हो जाएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका अनिवार्य का विलोम होता है वैकल्पिक और ऐच्छिक, दोनों होगा, बी और सी ऑप्शन सही होगा। तो ऑप्शन यहाँ डी सही हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट आपका आविर्भाव शब्द का विलोम क्या होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी से हो जाएगा, आविर्भाव का विलोम होगा तिरोभाव, और विभाव का विलोम होता है अनुभाव, विभाव का विलोम क्या हो जाएगा तो अनुभाव हो जाएगा। अगला प्रश्न आपका, अनुरक्त शब्द का विलोम बताना है क्या होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी विरक्त। अनुरक्त का विलोम हो जाएगा आपका विरक्त, और जो है आपका अर्थ जो है यह अनर्थ का विलोम हो जाएगा, और अनुरक्ति और विरक्ति ये जो है आपस में विलोम है। अगला प्रश्न आपका, अर्जन शब्द का विलोम क्या होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अर्जन का विलोम होगा बेयन, बी ऑप्शन सही हो जाएगा पांचवा का। और अमृत का विलोम होता है विष, और उसके बाद जो है आपका अनर्थ का विलोम हो जाएगा अर्थ। अगला क्वेश्चन आप देखते हैं, अपूर्ण का विलोम शब्द क्या हो जाएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पूर्ण, अपूर्ण का विलोम होगा पूर्ण, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। और इति का विलोम होता है आपका अथ। नेक्स्ट आपका, नीचे दिए गए विलोम शब्दों के युग्म में कौन सा त्रुटिपूर्ण है। प्रश्न संख्या 7। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ऑप्शन ए जो है अनुग्रह आग्रह दिया गया, ये आपका त्रुटिपूर्ण है। आग्रह का विलोम होता है दुराग्रह, क्या होता है तो दुराग्रह हो जाएगा, जबकि यहाँ अनुग्रह दिया गया है तो इसलिए जो है आपका गलत है। और बाकी अनंत का अंत होता है, जड़ का विलोम चेतन होगा, आकृष्ट का विलोम हो जाएगा विकृष्ट। अगला प्रश्न आपका, अलभ्य का विलोम शब्द क्या होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, अलभ्य का विलोम शब्द हो जाएगा लभ्य, और सुगम का विलोम होता है दुर्गम, सुगम का विलोम हो जाएगा दुर्गम, और सहज का विलोम हो जाएगा आपका असहज। उसके बाद जो है आपका सरल का विलोम हो जाएगा आपका कठिन या फिर जो है जटिल। तो आठवां का जो है आपका डी ऑप्शन सही होगा, अलभ्य का विलोम हो जाएगा लभ्य। अगला प्रश्न आपका आहूत का विलोम शब्द बताना है आपको, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी अनाहूत। आहूत का विलोम क्या होगा? तो अनाहूत हो जाएगा। नेक्स्ट आपका अवर का विलोम शब्द क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी प्रवर। अवर का विलोम होगा आपका प्रवर और लघु का विलोम होता है दीर्घ। क्या हो जाएगा? तो दीर्घ हो जाएगा। और कनिष्ठ का विलोम शब्द हो जाएगा आपका ज्येष्ठ। क्या हो जाएगा? तो ज्येष्ठ होगा कनिष्ठ का विलोम। नेक्स्ट आपका अर्क के लिए बेमेल शब्द पहचानिए। तो तीन शब्द जो है आपका अर्क का समानार्थी होगा, एक जो है आपको बेमेल दिया गया है वही आपको बताना है अर्क का बेमेल क्या हो जाएगा। तो अर्क का बेमेल हो जाएगा आपका अंतर। बाकी अफवन, काढ़ा और सूर्य ये सभी अर्क के समानार्थी शब्द हैं। अगला प्रश्न आपका अनल का Pryaywachi shabd क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अग्नि। अग्नि का पर्यायवाची है अनल शब्द। उसके बाद अनिल जो है यह आपका हवा का पर्यायवाची होता है, याद रखिएगा किसका, तो यह हवा का पर्यायवाची है। नेक्स्ट आपका उपानह शब्द किसका पर्यायवाची है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए जूता का। उपानह जो है यह जूता का पर्यायवाची शब्द है। नेक्स्ट आपका कि समानार्थी जोड़े का अनुपयुक्त विकल्प चुनिए। तो यहाँ जो है आपको अनुपयुक्त यानी कि बेमेल बताना है, तो यहाँ जो है बी ऑप्शन सही हो जाएगा आपका प्रश्न संख्या चौदह का। काक, सारंग और मयूर ये सभी जो है आपका अनुपयुक्त हैं, बाकी जो है सभी समानार्थी हैं। उपयोगी उपादेय, इष्टकर और पुष्कर, जलाशय, ताल, भूमि, मही, धरा ये सभी जो है समानार्थी हैं, तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपका कमल शब्द का पर्यायवाची क्या होगा? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए तामरस। कमल का पर्यायवाची जो है तामरस होगा, यहाँ ए ऑप्शन सही हो जाएगा। और रसाल जो है आपको पता होगा यह आम का पर्यायवाची है। और अम्बु आपको पता होगा यह जल का पर्यायवाची है। और सोमरस यह मदिरा यानी कि शराब का पर्यायवाची है। नेक्स्ट आपका कौशल का पर्यायवाची नहीं है कौन सा, आपको बताना है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अभ्यागत। अभ्यागत जो है कौशल का पर्यायवाची नहीं है, बाकी दक्षता, कुशलता और पटुता ये सभी कौशल के पर्यायवाची हैं। आगे बढ़ते हैं, कामदेव का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मनोज। मनोज जो है ये आपका कामदेव का पर्यायवाची है। सरोज आपको पता होगा यह कमल का पर्यायवाची है सरोज। नेक्स्ट आपका केतु शब्द का पर्यायवाची कौन सा होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी से हो जाएगा ध्वज। ध्वज जो है यह केतु का पर्यायवाची है। नेक्स्ट आपका खगेश का पर्यायवाची कौन सा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी वैनते जो है यह आपका खगेश का पर्यायवाची शब्द है। अगला प्रश्न आपका निम्नलिखित में क्या गंगा का पर्यायवाची नहीं है?
तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, कालिंदी। कालिंदी ये आपको पता होगा यह किसका पर्यायवाची है, तो यह यमुना का पर्यायवाची। बाकी मंदाकिनी, भागीरथी और सुरसती, सुरसरिता ये सभी जो है गंगा के पर्यायवाची हैं। नेक्स्ट आपका निम्न में से शुद्ध शब्द बताइए। प्रश्न संख्या 21 में आपको शुद्ध बताना है कौन सा है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, उज्ज्वलन। ये आपका शुद्ध है, बाकी सभी जो है गलत हैं। अगला प्रश्न आपका, प्रधानमंत्री के भाषण की श्रुतिलिपि उसने उसी समय ले ली। तो आपको श्रुतलिपि का जो है शुद्ध शब्द बताना है कौन सा सही होगा। तो 22 का जो है आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, श्रुतलिपि। ध्यान से देखिएगा, बी ऑप्शन सही होगा प्रश्न संख्या 22 में। अगला प्रश्न आपका, अपने हाथ से स्वयं काम करो वाक्य का शुद्ध रूप क्या होगा? प्रश्न संख्या 23। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, अपना काम स्वयं करो, ये आपका शुद्ध होगा। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या 24 है, निम्नलिखित विकल्पों में से शुद्ध वाक्य चुनिए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, मैंने तीन कुर्सियां खरीदी, ये वाक्य जो है आपका शुद्ध है, बाकी सभी गलत हैं। नेक्स्ट आपका, मैंने घर जाना था वाक्य में अशुद्ध अंश कौन सा है? तो मैंने घर जाना था, इसमें बताना है कौन सा जो है वाक्य में अशुद्ध अंश है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, मैंने। यहाँ मैंने नहीं बल्कि क्या होना चाहिए था, मुझे घर जाना था। तो ये जो है आपका गलत है, मैंने, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपका, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य अशुद्ध है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सज्जन लोग भला ही सोचते हैं, ये आपका जो है गलत है। यहाँ होना चाहिए था कि सज्जन भला ही सोचते हैं, तो बी ऑप्शन जो है आपका अशुद्ध है। अगला प्रश्न आपका, कोरोना एक जानलेवा जीवाणु है, कोई गलती नहीं। तो आपको बताना है कौन से पार्ट में जो है आपका गलती है। प्रश्न संख्या 27 में, तो यहाँ जो है आपका सी पार्ट में गलती है। कोरोना एक जानलेवा जीवाणु नहीं बल्कि क्या है, यह विषाणु यानी कि वायरस है। तो ये जो है आपका गलत है, सी ऑप्शन जो है यहाँ सही होगा। अगला प्रश्न आपका, मुझे आज खाने का मन नहीं होती है, उपर्युक्त वाक्य में अशुद्ध अंश स्पष्ट कीजिए। तो 28 में जो है आपका डी जो है आपका गलत हो जाएगा, मन नहीं होती है, ये आपका जो है गलत है। यहाँ होना चाहिए मुझे आज खाने का मन नहीं होता है। अगला प्रश्न आपका, सभी मिलकर स्कूल जाता है, वाक्य का शुद्ध रूप क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, सभी साथ स्कूल जाते हैं, ये आपका शुद्ध वाक्य होगा। अगला प्रश्न आपका, शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए, प्रश्न संख्या 30 में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उसे शिमला जाना है, ये जो है आपका शुद्ध है, बाकी सभी जो है गलत हैं। नेक्स्ट आपका, अनियमित के लिए उचित वाक्यांश चुनें।
तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, जो नियमानुकूल न हो उसके लिए एक शब्द हो जाएगा अनियमित। आगे बढ़ते हैं, जिसे नहीं जीता जा सके वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए से हो जाएगा अजय। जिसे नहीं जीता जा सके उसके लिए एक वाक्य होगा अजय। अगला प्रश्न है आपका, जिसका जन्म छोटी जाति यानी कि निचले वर्ण में हुआ हो के लिए एक उपयुक्त शब्द क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अंत्यज। नेक्स्ट आपका, जो मापा न जा सके उसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो चौंतीस का जो है ए ऑप्शन सी हो जाएगा अपरिमेय। जो मापा न जा सके उसके लिए एक शब्द हो जाएगा अपरिमेय। आगे बढ़ते हैं अब, ऐसा व्यक्ति जिसके आने का दिन और समय पहले से निश्चित नहीं होता उसे क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सही हो जाएगा यहाँ अतिथि। नेक्स्ट आपका, जो कभी बूढ़ा ना हो उपयुक्त शब्द का चयन करें। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा अजर। जो कभी बूढ़ा ना हो के लिए एक शब्द हो जाएगा अजर, यानी कि वह अजर कहलाता है। और अमर जो है, जो कभी ना मरे उसके लिए एक शब्द होगा अमर। अगला प्रश्न आपका, जिस पर आक्रमण किया गया हो वाक्यांश के लिए उचित शब्द चुने। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी आक्रांत। नेक्स्ट आपका, जिसे प्रमाण द्वारा सिद्ध न किया जा सके उसके लिए सही शब्द क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अप्रमेय। नेक्स्ट आपका, जिसका उपचार न हो सके के लिए एक शब्द क्या है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी से हो जाएगा असाध्य। जिसका उपचार न हो सके उसके लिए एक शब्द हो जाएगा असाध्य। नेक्स्ट आपका, जो क्षीण न हो सके उसके लिए उपयुक्त शब्द क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अक्षय। नेक्स्ट आपका, किंचित तत्सम शब्द का तद्भव शब्द बताइए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी से हो जाएगा कुछ। किंचित जो है ये आपका तत्सम शब्द है, इसका तद्भव हो जाएगा कुछ। और जो है थोड़ा जो है ये आपका तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है अस्तोक। क्या होता है? तो अस्तोक हो जाएगा। नेक्स्ट आपका निम्नलिखित में तत्सम आपको बताना है कौन सा है, प्रश्न संख्या बयालीस में। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी ग्राहक। ग्राहक जो है आपका तत्सम शब्द है और इसका तद्भव होता है गाहक। क्या होता है? तो गाहक हो जाएगा। गाय जो है आपका ये भी तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है गो। और गधा जो है ये भी तद्भव है, इसका तत्सम होता है आपका गर्दभ। और घड़ा ये भी जो है आपका तद तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है घट। आगे बढ़ते हैं हम, निम्नलिखित शब्दों में से तत्सम शब्द कौन सा है आपको बताना है प्रश्न संख्या तैंतालीस में।
तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए दिवस, ये आपका जो है तत्सम शब्द है और आंसू जो है ये आपका तद्भव है, इसका तत्सम होता है अश्रु। क्या हो जाएगा? अश्रु हो जाएगा। नेक्स्ट आपका मक्खन का तत्सम शब्द बताना है, क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी मरक्षण। मक्खन का तत्सम होगा आपका मरक्षण, डी ऑप्शन सही होगा। आगे बढ़ते हैं आप, श्रृंगार शब्द का तत्सम बताना है आपको। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी श्रृंगार। ध्यान से देखिएगा, श्रृंगार सी वाला जो है सही होगा। अगला प्रश्न आपका, निम्न में कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? प्रश्न संख्या छियालीस। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी चार जो है ये आपका तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है चत्वारी। क्या होता है? तो इसका तत्सम होगा चत्वार। तो यहाँ पूछा गया है निम्न में से कौन तत्सम नहीं है, तो चार शब्द जो है ये आपका तत्सम नहीं है। सलाका ये तत्सम है आपका किसका? तो सलाई का, सलाई तद्भव शब्द है। वचन जो है ये भी आपका तत्सम है, किसका? तो वचन का। और तिक्त जो है ये तीता का तत्सम है। अगला प्रश्न है आपका, निम्न में कौन सा शब्द तत्सम है? प्रश्न संख्या सैंतालीस। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए क्षेत्र। क्षेत्र शब्द जो है आपका तत्सम है, इसका तद्भव होता है खेत। गाय जो है आपका तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है गो। और गधा आपको पता होगा इसका तत्सम गर्दभ होता है। घर का तत्सम होता है गृह। आगे बढ़ते हैं हम, निम्नलिखित शब्दों में से तत्सम शब्द को पहचानिए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ये ऑप्शन जो है सही हो जाएगा कारण। कारण जो है ये आपका तत्सम शब्द है, इसका तद्भव होता है कारण। और लोहा जो है तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है लौह। दूध जो है ये भी आपका तद्भव है, इसका तत्सम होता है दुग्ध। उसके बाद जो है बंदर, ये भी आपका तद्भव है, इसका तत्सम होता है बानर। आगे बढ़ते हैं, खंडहर का तत्सम आपको बताना है क्या होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी खंडगृह। खंडहर का तत्सम हो जाएगा खंडगृह, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं आप, निम्न में से कौन काटना का तत्सम है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी कर्तन। काटना शब्द का तत्सम हो जाएगा आपका कर्तन, सी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट आपका वैताल पचीसी किस विशेषण का उदाहरण है? तो इक्यावन का आपको आंसर बताना है, क्या सही होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी समुदाय वाचक का ये उदाहरण है वैताल पचीसी। आगे बढ़ते हैं हम, निम्नलिखित में से धर्म शब्द से बनने वाला विशेषण क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी धार्मिक। धर्म शब्द से बनने वाला विशेषण हो जाएगा आपका धार्मिक। धर्म जो है ये विशेष से हो जाएगा और धार्मिक जो है विशेषण होगा। आगे बढ़ते हैं हम, निम्न में कौन सा शब्द विशेषण है?
तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, चमकीला शब्द जो है ये आपका विशेषण है और आगरा जो है ये आपका व्यक्तिवाचक संज्ञा है। क्या है? तो ये व्यक्तिवाचक संज्ञा है आपका आगरा। कुछ जो है ये आपका अनिश्चयवाचक सर्वनाम है, कुछ शब्द, और लिखना जो है ये क्रिया के रूप में प्रयोग होता है। आगे बढ़ते हैं हम, निम्न में से विशेषण शब्द आपको बताना है कौन सा है, प्रश्न संख्या चौवन में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, शांत। शांत जो है ये आपका विशेषण शब्द है और बुढ़ापा, दौड़ और क्रोध ये सभी क्या हैं? तो ये सभी भाववाचक संज्ञा हैं। आगे बढ़ते हैं हम, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द विशेषण है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी से हुआ अनुशासित शब्द जो है ये आपका विशेषण है। नेक्स्ट आपका जैसा काम वैसा दाम में जैसा किस व्याकरणात्मक कोटि का है? तो, तो छप्पन का आपको आंसर बताना है क्या सही होगा। तो जैसा शब्द जो है विशेषण है आपका, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपका स्त्री शब्द का विशेषण आपको बताना है क्या होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी स्त्रैण। स्त्री का विशेषण हो जाएगा आपका स्त्रैण। आगे बढ़ते हैं, विशेषण बताइए। तो आपको चार ऑप्शन दिया गया, इसमें बताना है विशेषण कौन सा है अंठावन का। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए क्षम्य। क्षम्य शब्द जो है ये आपका विशेषण है, उसका विशेष क्या होगा? तो क्षमा जो है इसका विशेष हो जाएगा। तो यदि पूछे क्षमा का विशेषण क्या होगा तो क्षम्य होगा। आगे बढ़ते हैं, कला का अंतिम और सर्वोच्च ध्येय सौंदर्य है, वाक्य में कितने विशेषण हैं? तो एक वाक्य दिया गया है, इसमें आपको बताना है कि कितने विशेषण हैं। कला का अंतिम और सर्वोच्च ध्येय सौंदर्य है। तो इसमें जो है आपको पता होगा अंतिम, सर्वोच्च और ध्येय ये जो है आपके विशेषण हैं। तो इसमें कितने विशेषण हैं? तो तीन विशेषण हैं और विशेष से पूछा पूछा जाता तो कला जो है आपका ये विशेष हो जाता। और आज का अंतिम प्रश्न है, निम्नलिखित में से आकाश शब्द से बनने वाला विशेषण क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी से होगा आकाशी। आकाश से बनने वाला विशेषण हो जाएगा आकाशी, और आकाश शब्द यदि पूछा जाएगा क्या होगा तो ये आपका जो है विशेष से है। तो ये हो गया आपका आज के जो है कुल साठ प्रश्न। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए और इसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन करके आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।